फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। और जैसे कि मैंने आपको बोला था कि Kalki का बहुत ही इंपॉर्टेंट सा एक अपडेट आने वाला है, जो कि आपको थोड़ा सा एक सही डायरेक्शन के अंदर लेके जाएगा कि Kalki है किसके बारे के अंदर। तो इससे पहले वाले वीडियो के अंदर हमने Kalki में बताया था कि ये मई में नहीं रिलीज़ होने वाली है, आ, शायद ये जून में भी नहीं रिलीज़ होगी, ये सीधा जुलाई के अंदर रिलीज़ होगी। तो वो डेट क्या होने वाली है वो तो अभी भी सस्पेंस अकाउंट बन गया, बट बहुत ही अच्छे तरीके से एक छोटा सा बीस इक्कीस सेकेंड का ग्लिम्स आया है, कुछ कॉन्वर्सेशन आई है जिसके अंदर कैरेक्टर ऑफ Ashwatthama रिलीज किया गया, यानी कि great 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 Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan का यहाँ जो कैरेक्टर है वो Ashwatthama का कैरेक्टर यहाँ पर दिखाया गया महाभारत से। तो ये बहुत क्लियर हो गया है कि जो कॉन्टेम्पलेशन थी कि ये क्या जेन्युइनली महाभारत से लिंक्ड है कि नहीं है, तो आपको बिल्कुल समझ में आ गया महाभारत से लिंक्ड है। और इनिशियल जो ग्लिम्स आया था जिसके अंदर बिल्कुल विभूति के अंदर पट्टियाँ पहने हुए ऑलमोस्ट ममीफाई हुए हुए थे Amitabh Bachchan, और उसका लिंकेज विद टुडेज पोस्टर कि अब समय आ गया है, और वो समय आ गया है क्या कि वो एकदम अब अपने अवतार के अंदर वापस आ जाएगा और Ashwatthama कभी मर नहीं सकता, और क्योंकि वो मर नहीं सकता तो अब उसका रियल पर्पस क्या है आज के ज़माने के हिसाब से या फिर फ्यूचर के ज़माने के हिसाब से वो क्या कुछ होगा वो देखने को मिलेगा Kalki के अंदर। अब देखो, हिंदू जो माइथोलॉजी है या फिर हिस्ट्री बोल लीजिए, इसके अंदर बहुत सी ऐसी स्टोरीज हैं जो आगे एक कंटिन्यूएशन में हेल्प कर सकती हैं और अलग-अलग तरीके की फैंटेसी क्रिएट करने के लिए। अगर आप देखें एवेंजर्स के अंदर भी तो जो थॉर का जो कैरेक्टर है या लोकी का जो कैरेक्टर है वो नॉर्स माइथोलॉजी से उठाया गया। वो एक्चुअली में कोई सुपर हीरो नहीं है जो सुपरमैन की तरह इमेजिन किया गया, वो नॉर्स माइथोलॉजी से आया गया है। तो अगर आप यहाँ पर देखें इंडिया के अंदर, तो यहाँ रामायण, महाभारत और बहुत सारे ऐसे पुराण हैं जो लोगों ने अभी तक मेरे ख्याल से ढंग से पढ़े भी नहीं है और उनको समझा भी नहीं है, और उसको यूज़ कर करके जो कहानियाँ आजकल बाहर आ रही हैं, स्टिच हो रही हैं, जिसमें साइंस साईफाई का अच्छा मिला जुलन मिश्रण आ रहा है, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग लग रहा है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि हिंदी सिनेमा या आप बोलिए Indian cinema, rather Indian cinema जो है वो एक सही डायरेक्शन के अंदर जा रहा है, जहाँ पर we are not forgetting our past but what we are using the past to build on the future. तो और ये मूवी भी उसी तरीके की है कि पास्ट और फ्यूचर, फिर coming back, doing some corrections for human kind, और अपनी गलतियां सुधारने वाला मौका होगा इसमें। टाइम मशीन का खेल तभी आता है, कहीं ना कहीं कुछ करेक्शन पॉइंट्स होते हैं। तो अभी वो जो प्रॉब्लम हमारी थी सबकी, नहीं कब रिलीज होने वाला है वो तो पता नहीं, but hardly makes a difference, May June July मतलब एक डेढ़ दो महीना ऊपर नीचे, बट जब देखने को मिलेगी तो फिर आपको एक मेस्मराइजिंग एक्सपीरियंस ज़रूर होना चाहिए इस मूवी से। इस साल सबसे ज़्यादा जो मुझे उम्मीदें हैं इस मूवी से हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा कि मैं किसी स्टार को लेके बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि मैं बहुत अलग तरीके से Prabhas देख लूँगा या मैं Amitabh Bachchan को अलग से देख लूँगा या मैं कमल हसन को इसमें देख लूँगा। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि माइथोलॉजी और करंट टाइम फ्यूचर टाइम को कैसे स्टिच किया जाएगा, और वो भी सीमलेसली। तो जल्दी मिलते हैं और रिव्यूज़ और अपडेट्स के साथ। Stay connected, bye bye.